Welcome to the another Duo Facts video. Indian film industry में हम सभी के कई सारे फेवरेट स्टार्स हैं जो कि सिर्फ एक्सीलेंट एक्टर्स ही नहीं बल्कि स्टूडियोज और मूवीज के लिए हाईली बैंकेबल भी हैं। यही रीजन है कि इंडियन सिनेमा में एक्टर्स को अकॉर्डिंगली पे भी किया जाता है। हमारे पास कई ऐसे एक्टर्स हैं जिन्हें अपने रोल्स के लिए अच्छा खासा अमाउंट पे किया जाता है। आज की ये वीडियो खास इसलिए भी है क्योंकि इसमें हम साल भर में आई मूवीज के बारे में बात करेंगे। सो, आज के इस वीडियो में हम आपको India के top 12 highest paid actors of 2022 के बारे में बताएंगे। साल 2022 के मोस्ट highest paid actor को जानने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है। नंबर 12, चलिए शुरू करते हैं कन्नड़ा फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार के साथ। इस लिस्ट में 12वें नंबर पर आते हैं रॉकी भाई यानी कि यश। रिपोर्ट्स की माने तो यश ने kgf चैप्टर 2 में यश का किरदार निभाने के लिए 30 करोड़ रुपए चार्ज किए थे, जिसमें फिल्म का बजट ही 100 करोड़ का था। यश की ये एक्टिंग फीस उन्हें कन्नड़ा सिनेमा के हाईएस्ट पेड एक्टर्स में से एक बनाती है। यश ने kgf चैप्टर 2 मूवी के लिए लगभग 4 साल दिए हैं और हमें रियली उनका हार्डवर्क और डेडिकेशन बिग स्क्रीन में देखने को मिला है। यश का फिल्म के लिए 30 करोड़ रुपीस चार्ज करना फेयर प्राइस है क्योंकि उनके बिना फिल्म वो क्रेज हासिल ही नहीं कर पाती जो वो आज है। नंबर 11, बाहुबली स्टार प्रभास को अगर हम साउथ सेंसेशन कहें तो गलत नहीं होगा। हालांकि पिछले कुछ टाइम से प्रभास बॉक्स ऑफिस पर एवरेज आउटिंग लिए हुए हैं, वहीं वो अपनी अपकमिंग मूवीज के साथ ग्रेट बाउंस बैक करने के लिए तैयार हैं। प्रभास ने जहां बाहुबली 1 के लिए 20 करोड़ रुपए और बाहुबली 2 के लिए 25 करोड़ रुपए चार्ज किए थे, वहीं साल 2022 में आई फिल्म राधे श्याम के लिए प्रभास ने 30 करोड़ रुपए चार्ज किए। वह रिलीज से पहले उन्हें इससे भी बड़ी फीस मिली थी, पर राधे श्याम मूवी का बजट ही 350 करोड़ का था। मूवी बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही और मूवी के मेकर्स को काफी ह्यूज लॉस सहना पड़ा, इसलिए प्रभास ने अपनी फीस का बड़ा अमाउंट रिटर्न कर दिया। अब अगर प्रभास के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की बात की जाए तो उसमें प्रोजेक्ट के, adipurush और सलार शामिल है। एज पर रिपोर्ट्स प्रभास साल 2023 में आने वाली मूवीज के लिए 100 टू 150 करोड़ तक चार्ज कर रहे हैं। वेल 2023 में हमें प्रभास से काफी बेटर उम्मीदें भी हैं। नंबर 10, साउथ एक्टर्स के साथ ही अब बढ़ते हैं बॉलीवुड की तरफ। इस लिस्ट में अगला नाम आता है एक्टर आयुष्मान खुराना का। साल 2022 में आयुष्मान ने भी टोटल 3 मूवीज में काम किया है। आयुष्मान पर मूवी लगभग 10 से 15 करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। इन्होंने फिल्म डॉक्टर जी के लिए 9 करोड़ रुपीस चार्ज किए। इसी साल आई फिल्म अनेक और एन एक्शन हीरो के लिए 15 करोड़ चार्ज किए। नंबर 9, इस लिस्ट में अगला नाम आता है चियान विक्रम का। विक्रम ने साल 2022 में टोटल 3 मूवीज महन, कोबरा और पोन्नियिन सेल्वन 1 की है। हालांकि विक्रम ने महन के लिए कितने रुपीस चार्ज किए थे उसकी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, लेकिन according to the reports Chiyaan Vikram 20 to 25 crore पर मूवी चार्ज करते हैं। विक्रम ने फिल्म कोबरा के लिए 25 करोड़ रुपीस चार्ज किए। वहीं हाल ही में आई फिल्म पोन्नियिन सेल्वन 1 के लिए उन्होंने लगभग 12 करोड़ रुपए चार्ज किए हैं।
Number 8, S S Rajamouli की ट्रिपल आर ऑडियंस के लिए एक विजुअल ट्रीट की तरह है। फिल्म में जूनियर एनटीआर ने कोमरम भीम का किरदार निभाया, जिसके लिए उन्हें 45 करोड़ की फी चार्ज की थी। वैसे तो ये एक बड़ा अमाउंट है, लेकिन फिल्म को देखकर हम कह सकते हैं कि ये एक फेयर प्राइस प्रूव होती है। जूनियर एनटीआर आज के टाइम में इंडस्ट्री के टॉप एक्टर्स में से एक हैं। हालांकि उन्होंने अपना debut as a grandson of legendary NTR दिया था, लेकिन अपने हार्डवर्क से आज वो अपना नाम और पहचान बनाने में कामयाब हुए हैं। जहां उनकी लास्ट फिल्म की एक्टिंग फी 45 करोड़ थी, वहीं वो अपनी आने वाली फिल्म के लिए 55 करोड़ रुपीस चार्ज कर रहे हैं। Number 7, legendary actor sir Amitabh Bachchan एक फिल्म के लिए लगभग 8 से 10 करोड़ रुपए का अमाउंट चार्ज करते हैं। अपार्ट फ्रॉम this, movie में उनका रोल पर भी उनकी फी डिपेंड करती है। साल 2022 में अमित जी ने कुछ 8 फिल्मों के लिए काम किया, जिनमें से फक्त महिलाओं माटे एक गुजराती फिल्म जिसमें अमिताभ जी ने स्पेशल अपीयरेंस दी, और फिल्म Chup revenge of the artist में भी अमित जी का कैमियो रोल था। इसके अलावा फिल्म झुंड के लिए उन्होंने कोई भी फी चार्ज नहीं की। वहीं फिल्म राधे श्याम के Hindi वर्जन के लिए उन्होंने एज ए नरेटर काम किया। साल 2022 में ही अमित जी की 4 बड़ी फिल्मों में रनवे 34, गुड बाय, ब्रह्मास्त्र और ऊंचाई शामिल है। रनवे 34 के लिए अमिताभ बच्चन जी ने 15 करोड़ रुपए की फी चार्ज की थी। वहीं गुड बाय और ऊंचाई के लिए उन्होंने 10-10 करोड़ रुपए का अमाउंट चार्ज किया। As per the reports, film Brahmastra part 1 के लिए अमिताभ बच्चन जी ने कुछ 8 से 10 करोड़ रुपए का अमाउंट चार्ज किया। नंबर 6, जून 2022 में आई कमल हसन की फिल्म विक्रम एक तमिल एक्शन थ्रिलर मूवी है। फिल्म के डायरेक्टर लोकेश कनगराज हैं, जिन्होंने रतन कुमार के साथ मिलकर फिल्म की स्क्रिप्ट भी लिखी। फिल्म को कमल हसन ने ही प्रोड्यूस किया और साथ ही में टाइटल रोल विक्रम का किरदार भी निभाया। इस फिल्म के लिए कमल हसन की एक्टिंग फी कुछ 50 करोड़ रुपए रही, which was which made us add him to this list. Number 5, अब बारी आती है बॉलीवुड के सुपरस्टार ऋतिक रोशन की। ऋतिक रोशन की विक्रम वेधा, जिसका फर्स्ट लुक उनके 48 बर्थडे पर रिलीज किया गया था। ऋतिक की विक्रम वेधा वैसे तो 2017 में आई फिल्म की रीमेक थी, लेकिन इसे साल 2022 में फिर से बिग बजट के साथ Hindi में बनाया गया और हम सभी ने इस मूवी को काफी पसंद भी किया। इस फिल्म के लिए ऋतिक ने कुछ 50 करोड़ रुपए का अमाउंट चार्ज किया, which makes him one of the top 5 highest paid actors in 2022। वहीं अगर रिपोर्ट्स की माने तो ऋतिक लगभग 65 करोड़ रुपीस एक मूवी के लिए चार्ज करते हैं। Number 4, south Indian superstar Ram Charan इस लिस्ट में चौथे नंबर पर आते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि ट्रिपल आर 2022 की एक बिग बजट मूवी है। वहीं जहां जूनियर एनटीआर ने इस फिल्म के लिए 45 करोड़ रुपीस चार्ज किए थे, तो इसी फिल्म में एक और लीड रोल निभाने वाले रामचरण ने भी अपने रोल के लिए 45 करोड़ चार्ज किए। ट्रिपल आर के बाद रामचरण की एक और मूवी आचार्य भी आई, जिसके लिए उन्होंने कुछ 10 करोड़ रुपए चार्ज किए। So after that he is one of the highest paid actor of 2022 by getting paid around 55 crores only as his acting fee. वहीं सुनने में आया है कि रामचरण अपनी अपकमिंग फिल्म्स के लिए 100 करोड़ तक का अमाउंट चार्ज करेंगे।
नंबर थ्री, इस लिस्ट में अगला नाम आता है हमारे स्टाइलिश स्टार रणवीर सिंह का। रणवीर ने 2022 में टोटल दो मूवी की, जिनमें जयेश भाई जोरदार और सर्कस शामिल है। जयेश भाई जोरदार के लिए रणवीर ने 30 करोड़ रुपए चार्ज किए। वहीं हाल ही में आई रोहित शेट्टी की फिल्म सर्कस के लिए रणवीर की एक्टिंग फी 50 करोड़ रुपए रही। हालांकि सर्कस को लेकर रिव्यूज तो अच्छे नहीं हैं और आपने इस फिल्म सर्कस को देखा है तो यार कॉमेंट्स में बताओ कि आपको ये फिल्म कैसा लगा। वेल आंसर्स तो मुझे ऑलरेडी पता है क्योंकि मैं भी इस फिल्म का विक्टिम रहा हूँ, पर फिर भी आप कमेंट में ज़रूर बताना। नंबर टू, अजय देवगन ने 1991 में अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी और वो आज highest paid actors for the year की इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं। और ये भी जानते हैं कि he is here in this list for a good reason. Ajay sir ने साल 2022 में टोटल पांच फिल्मों में काम किया और लगभग उनकी सारी ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी परफॉर्मेंस दी है। फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी में रहीम भाई के कैमियो रोल के लिए जहां उन्होंने 11 करोड़ रुपए चार्ज किए, वहीं अगली फिल्म ट्रिपल आर में अल्लूरी वेंकटरामा राजू के किरदार के लिए 35 करोड़ रुपए चार्ज किए। उसके बाद उनकी फिल्म रनवे 34, थैंक गॉड और हाल ही में आई दृश्यम 2, अजय ने रनवे 34 के लिए 25 करोड़ रुपए चार्ज किए, थैंक गॉड के लिए 25 और दृश्यम 2 के लिए 30 करोड़ रुपए चार्ज किए। नंबर वन, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अक्षय कुमार साल में कम से कम चार मूवीज करते हैं और कभी-कभी वो पाँच से छह मूवीज भी करते हैं, which ultimately affects his earnings from movies for the year. वहीं अक्षय एक मूवी के लिए लगभग 100 करोड़ तक की एक्टिंग फी चार्ज करते हैं। अक्षय ने साल 2022 में छह मूवीज में काम किया। वहीं अक्षय की एक्टिंग फी की बात करें तो उन्होंने फिल्म बच्चन पांडे के लिए 99 करोड़, सम्राट पृथ्वीराज के लिए 60 करोड़, रक्षाबंधन के लिए 110 करोड़, कठपुतली के लिए 120 करोड़ और राम सेतु के लिए 50 करोड़ चार्ज किए। अक्षय की साल 2022 में एक्टिंग फी की बात करें तो इसका टोटल लगभग 439 करोड़ होता है, which is huge and it makes him the highest paid actor of 2022 so far. We hope कि आपको हमारी top 12 highest paid Indian actors of 2022 topic पर वीडियोस जरूर पसंद आई होगी और अगर आपके पास इससे रिलेटेड कोई और वीडियोस की टॉपिक है तो आप कमेंट में जरूर बताना। इसी के साथ ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस को रेगुलरली देखने के लिए the duo facts को सब्सक्राइब करें and to get all the updates hit the bell icon now.